आपने सुना होगा कि जब भी चुनाव आता है नेताओं के दल बदलने का दौर शुरू हो जाता है ऐसी तस्वीर अब कुछ दिन पहले यूपी विधान सभा चुनाव से पहले देखने को मिली थी भाजपा के कई बड़े नेताओं ने सपा का दामन थाम लिया था जिसके बाद भाजपा ने अखिलेश यादव के घर में ही सेंधमारी कर दी अब एक बार फिर से यूपी की सियासत में भूचाल आया हुआ है शिवपाल यादव के अलावा सपा के बाहुबली नेता रमाकांट यादव के बीजेपी में शामिल होने की अट्कले लगने लगी है यूपी में विधान सभा के बाद अब MLC चुनाव 2022 की सरगर्मी तेज होती दिख रही है आजमगड मौ सीट से BJP प्रत्याशी अरून कांट यादव ने अपने पिता रमाकांट यादव को लेकर बड़ा बयान दे दिया है रमाकांट यादव बीजेपी में शामिल हो सकते हैं रमाकांट यादव बाहुबली नेता कहे जाते हैं और फूल्पुर विधान सभा सीट से समाजवादी पार्टी के विधायक भी हैं वही जब मीडिया ने सवाल किया कि आपके परिवार के ही दो सदस्य अलग-अलग पार्टियों में अरुन यादव ने फौरण का हो सकता है कि कल वह रमाकांट यादव बीजेपी में शामिल हो जाएं इस बार विधान सभा चुनाव में जातिवाद चरम पर था बीजेपी को भाजपा से प्रत्याशी हैं और उनके पिता सपा नेता हैं और उनका कहना है कि उनके पिता भाजपा में शामिल हो सकते हैं उसका कारण यह भी है कि विधान सभा चुनाव के परिणाम आने के बाद सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा